नमस्कार दोस्तों, इनकी एज 36 ईयर और थ्री मंथ की हो चुकी है। इनके सवालों पर बाद में आते हैं, पहले इन्होंने अपने जीवन के बारे में थोड़ी कुछ जानकारी दी है। इन्होंने लिखा है, बारह साल का था तब पिता का अवसान हुआ। यस, एक लाइन जरूर आपके जीवन रेखा पर दिख रही है, पर उसकी एज निकालने में टफ है, पर वो लाइन जरूर मैं दिखाऊंगा। बीस साल में प्यार हुआ, ये लाइन आपके हाथ में शो नहीं हो रही है। चौबीस में मोबाइल की दुकान खोली, वो धन रेखा कोई बहुत बड़ा बदलाव होता है, वो कोई व्यापार में चेंज कभी-कभी किसी के हाथ में दिखता है, किसी के हाथ में नहीं दिखता, और धन रेखा पर दिखेगा तो मैं बताने की कोशिश करूंगा। तीस का, तीस में खुद का घर बन गया, जो एक लाइन डिफरेंट होके चलती है, या तो व्यक्ति घर बदलता है, देश बदलता है या शहर बदलता है, तो वैसी लाइन इनके हाथ में भी थी। तो उस समय इनका, इन्होंने घर बदला यानी घर बनाया। बत्तीस में बिजनेस में उतार आना शुरू हो गया, वो जरूर आपके हाथ में दिख रहा है। याददाश्त कमजोर हो गई। अब आपके पास ऐसा कोई मोबाइल नहीं था कि जो बहुत ज़्यादा अच्छी तरह से आपकी माइंड लाइन को निकाल पाए, पर माइंड लाइन आपकी मोटी ही दिख रही है, तो इसके बारे में मैं जवाब नहीं दे पाऊंगा। चौंतीस में माँ का देहांत, ये भी आपके हाथ में जो फोटोग्राफ्स है उसमें कहीं पर भी आड़ी चलने वाली इस तरह की ये जैसे बत्तीस की लाइन, और यहाँ पर आप अपने लेवल पर चेक कर लेना कि कोई इस तरह की लाइन है क्या। तो ये माँ का देहांत की लाइन है, पर आपने जो फोटो भेजा उसमें वो शो नहीं हो रही है। पैंतीस में पत्नी के गलत संबंधों का पता चला, जो वर्तमान में तलाक की कगार पर है। आपका जुपिटर माउंट हद से ज़्यादा खराब है। ये स्थितियाँ, मैं ये नहीं कहता कि जुपिटर खराब हो तो उसकी पत्नी गलत संबंधों में चली जाती है, वैसा मेरा तात्पर्य नहीं है, पर जुपिटर माउंट जिसका खराब होता है उसे पारिवारिक सांसारिक समस्याओं का सामना करना ही पड़ता है। आपको इस रूप में करना पड़ रहा है। दूसरी शादी कब? मुझे एक जगह पर लाइन क्लियर कट नजर आ रही है, मैं वो आपको जीवन रेखा पर दिखाऊंगा। बाकी नॉर्मल सवाल है, गाड़ी घोड़े मैं परचेस कर पाऊंगा? यस, आप कार भी परचेस कर पाओगे। और थोड़ा साल, बहुत कम साल आपको संघर्ष है, उसके बाद जीवन आपकी उन्नति की राह पर वापस दौड़ना चालू हो जाएगा। ये आपके लाइनों पर स्पष्ट नज़र आ रहा है। और व्यवसाय भी चेंज करोगे, ऐसा आपके हाथों में क्लियर कट नज़र आ रहा है, और वो व्यवसाय आपको अच्छा धन देगा।
वो भी शो हो रहा है। तो मैं एक एक करके इनकी सारी चीज़ों को देखने की कोशिश करूंगा। और भी प्रॉपर्टियां भी खरीदोगे तो इतना भी अब अब वर्तमान में जितना संघर्ष है उतना थोड़े सालों के बाद नहीं है संघर्ष के मामले में, तो मैं ये कह दूंगा आपको। अब एक एक करके सारी वस्तुओं को देखने की कोशिश करते हैं। जब किसी व्यक्ति के हाथ में ये दो उंगलियां थोड़ी सी ऊपर की तरफ हो तो व्यक्ति जो समय पर निर्णय लेना होता है वो ले नहीं पाता और उसके बाद पछतावा होता है कि मैंने ये कार्य किया होता तो अच्छा होता था, और इसका कोई उपाय भी नहीं है। ये कंप्लीट स्क्वेरिश पाम है। ऐसे लोग मेहनती हो लोग होते हैं और मेहनत करके अपने जीवन को सफल बनाते हैं। फर्स्ट फैलाइन नुकीला है तो कार्य के प्रति अच्छी खासी जीत होगी। सेकंड फैलाइन नॉर्मल है, जहाँ लॉजिक की जरूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ चुप रहने की जरूरत है वहाँ चुप रहे। और अंगूठा मांसल है तो अपने हितों की रक्षा करने वाला व्यक्ति होता है। उंगलियां काफ़ी छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है। सूर्य की उंगली भी बड़ी है गुरु की उंगली से, तो ये भी एक प्लस पॉइंट है। व्यक्ति हिम्मती स्वभाव का रहता है, जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी है तो आसानी से लेता है। बुध की उंगली का सिरा थोड़ा सा टिल्ट लग रहा है मुझे, तो ऐसे लोगों को पैसा कमाने की ललक अच्छी खासी पाई जाती है। और ये उंगली फर्स्ट फैलाइन तक नहीं पहुंच रही है, तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, इन सारी वस्तुओं में व्यक्ति कमज़ोर होता है। पर इनको अच्छा खासा मनी ट्रायंगल है जो कलर फोटो में मैं देख चुका हूं, तो मनी मैनेजमेंट को छोड़कर ये सारी वस्तुओं में कमज़ोर होंगे। अब इनके इंक लगे हुए पाम पर चलते हैं। बुध पर्वत पर आपको बहुत सारी खड़ी लाइन है। ये व्यक्ति को दो चार भाषाओं का जानकार, व्यक्ति को सुंदरता भी देती है, वाणी मीठी होती है और बिजनेस सेंस भी पावरफुल होता है। कोई व्यक्ति साधारण फोन से भी अच्छा फोटो निकाल सकता है, वो ये एक अच्छा उदाहरण है। अगर आप तत्परता से काम करो, इनके सारे प्रश्नों के जवाब साधारण फोन होने के बावजूद इन्होंने इतने अच्छे फोटो निकाले हैं। मैं इनको शाबाशी दूंगा कि कहीं पर भी मुझे बहुत ज़्यादा परेशानी नहीं हुई है किसी निर्णय पर पहुंचने के लिए।
ये देखिए एक साइन यहाँ पर है, इनको ट्रस्ट ही नहीं है कि इनके हाथ में फिश साइन है। एक यहाँ पर है, एक इस जगह पर है, दो, एक इस जगह पर है, एक यहाँ पर भी है। तो इतनी फिश साइन है तो इनके हाथ में क्लियर कट नज़र आ रही है। मैं थोड़ी देर में मिटाऊंगा, किसी को स्क्रीनशॉट लेकर देखना हो तो भी आसानी से देख सकता है। और कहीं है वो ढूंढने की कोशिश करते हैं। इतनी साइन है तो हाँ, ये बहुत बड़ी नहीं पर ये एडवांटेज तो है। और ये ग्रामीण क्षेत्र में रह रहे तो इतनी साइनों में भी ये अच्छा खासा जीवन यापन कर लेंगे, क्योंकि आगे धन रेखा काफ़ी सुंदर बन रही है। अब चलते वापस इंक लगे हुए पाम पर ही। शनि पर्वत एकदम फ्लैट है तो आलस क्या होता है व्यक्ति को पता ही नहीं होता, एक्टिव रहता व्यक्ति। अब देखिए ये जुपिटर माउंट, ये देखकर ही आपको पता चल जाएगा। इतना खराब जुपिटर माउंट हो तो पारिवारिक और सांसारिक समस्या आती है। मैं इसका इलाज दे दूंगा, कहीं ना कहीं थोड़ी सी राहत होगी जरूर आपको। और कोई भी उपायों से हंड्रेड परसेंट राहत होती नहीं, ये समझ के चलो। हम ईश्वर नहीं है, हम रीडर है, थोड़ी सी हेल्प कर सकते, इससे ज़्यादा नहीं। ट्वेंटी थर्टी परसेंट की आपको राहत मिल सकती है, इससे ज़्यादा नहीं। जुपिटर माउंट पर दो लाइन है, ये व्यक्ति को मल्टीपल इनकम के सोर्स क्रिएट करवाती है। palmistry, astrology, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में व्यक्ति का ध्यान जाता है। सेवाभावी और धार्मिकता, ये सारे गुण व्यक्ति में पाए जाते हैं। अंदरूनी मंगल काफ़ी मजबूत है तो शारीरिक ऊर्जा भरपूर रहती है। और इस तरह का उभार हो तो ऐसे लोगों को अपशब्द बोलने की भी आदत होती है। जवानी और टीनेज में अच्छी खासी अपशब्दों का ये लोग प्रयोग करते हैं, पर जैसे जैसे उम्र बढ़ती है कम जरूर होता पर कंप्लीट निकलता नहीं।
फिर एकदम हाथ पैर नहीं चलते, तब व्यक्ति वापस अपशब्दों की तरफ ज़्यादा झुकता है, पर शारीरिक ऊर्जा ये भरपूर देती है। भारी मंगल भी अच्छा है, जब किसी से मिलोगे, एनर्जी के साथ मिलोगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। अब ये पाम में बहुत स्ट्रेट पाम नहीं है तो मैं एकदम एग्जैक्ट तो नहीं बता पाऊंगा चंद्र पर्वत कैसा है, पर मुझे मध्यम टाइप का तो ज़रूर लग रहा है, मैं ख़राब नहीं कहूँगा इसको। अब देखिए काफ़ी सुंदर मनी ट्रायंगल इनके हाथ में बना हुआ, थोड़ा सा ही ओपन है तो इतना चल जाता है। तो ये बुढ़ापे तक इतनी संपत्ति तो जमा कर लेंगे कि बुढ़ापा शांति से गुजार सके। और इस तरह की लाइन भी है इनके हाथ में, क्योंकि ये बुध रेखा भी देखिए यहाँ पर बुध की ये काफ़ी बड़ी है, ये बुढ़ापे में भी इनको व्यवस्थित इनकम प्रदान करेगी। शुक्र पर्वत काफ़ी उन्नत है, इस तरह का शुक्र पर्वत हो तो अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी तरह रहना, लग्जरी लाइफ का शौक उसे पूरा भी करता है। इन्होंने गाड़ी घोड़े का भी पूछा, ये देखिए ये लाइन आपको गाड़ी घोड़ा भी दिलाएगी। और एक बार आ गया आपके पास, एक बार फोर व्हीलर आ गई तो जीवन भर रहेगी। ठीक है, मॉडल चेंज होते रहेंगे, ये भी एक खासियत बता दूं आपको। तो और ये सारे सुख आपको प्राप्त होने वाले, कोई इसमें किंतु परंतु नहीं। पारिवारिक और सांसारिक समस्या छोड़कर बाकी आपका नॉर्मल जीवन है, कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। अब ये देखिए इनकी हृदय रेखा ये यहाँ से निकल रही है और ये आपका जुपिटर का डिवाइडेशन यानी शनि पर्वत से ही निकलती है। और थोड़ा सा मंगल की ओर देख रही है तो हल्का सा गुस्सा भी रहा होगा जवानी के दिनों में। और ये कामुकता बढ़ाती है शनि पर्वत से निकलने वाली रेखा। सेकंड, सुबह उठते ही पैसा कैसे कमाना उसकी तरफ ध्यान जाता है और ये फिजिकल बनवाती है, यानी कभी-कभी हाथ पैर उठाता है व्यक्ति। तो ये तीन गुण ये हृदय रेखा देती है और मोटी हृदय रेखा है तो झंझटों भरा जीवन रहता है, रिलैक्स से आदमी जी नहीं सकता, पर्सनल लाइफ जी नहीं सकता, सुबह से लेके रात तक आपाधापी लगी रहती है। ये एक माइनस पॉइंट है ही है। माइंड लाइन भी ऐसी कोई बहुत ज़्यादा अच्छी तो नहीं कहूँगा, मोटी ही है। हाँ, जुपिटर से निकल रही है तो अति महत्वाकांक्षी आपको जरूर बना रही है। और धीरे धीरे थोड़े से धार्मिक बनोगे, बहुत ज़्यादा नहीं, पर माइंड लाइन काफ़ी है तो बुद्धि प्रतिभा काफ़ी अच्छी रहेगी आप में। अब आपने जो प्रश्न किया कि 12 साल में पिता का देहांत हुआ, ये देखिए ये एक लाइन मुझे नज़र आ रही है। अब इसकी एजिंग बहुत टफ हो जाती है इस एज में, ये यहाँ पर जो देख रही है ये, तो ये लाइन उस पीरियड में हो।
सेकंड, यहाँ पर इस लाइन ने आपको जब ये लाइन यहाँ टच की तब आपकी शादी हुई। अब शादी के हिसाब से ये यहाँ पर 27 बैठ रही है और ये लाइन ऐसे गिनूँ तो मैं 30 के हिसाब से हो रहा है, तो ये 30 में, सॉरी 27 यहाँ पर बैठ रही है और ये 30 में आपका बदलाव। जो व्यक्ति घर बदलता है, शहर बदलता है या देश बदलता है, दो में से कोई ना कोई एक वस्तु व्यक्ति के जीवन में होती है। तीन वस्तु, या तो घर बदलता है, शहर बदलता है या देश बदलता है। तो इन्होंने अपना घर बनाया एज ऑफ thirty, thirty two thirty three में एक बहुत बड़ी राहु रेखा आई और इनको हिला दिया इस राहु रेखा ने। आर्थिक नुकसान भी गया होगा, डिप्रेशन वाली स्थिति भी आई होगी इनके जीवन में, और इन्होंने एक्सेप्ट भी किया है कि ये पीरियड मेरा वर्स्ट पीरियड था। उसके बाद एक और लाइन आई 35 में, ये भी 2-4 महीने का टेंस दी होगी इस लाइन ने भी, ये भी एक राहु रेखा ही है। और इसी समय इनको 35 में ही पत्नी के गलत संबंधों का इनको पता चला। तो कोई भी पुरुष को जब ये चीज़ पता चलती है तो कहीं ना कहीं टेंस तो क्रिएट होता ही है। तो यहाँ पर ये लाइन की वजह से इनको डिस्टर्बेंस आया। अब अगर मैं इस लाइन को यहाँ 35, तो यहाँ पर 34 के आसपास कोई ना कोई लाइन होनी चाहिए यहाँ इस जगह पर माता की देहांत की, पर ऐसी कोई लाइन मुझे दिख नहीं रही है। फिर उसके बाद ये लाइन आपकी शादी करवा सकती है एज ऑफ 41। अब आपने क्लोजअप भी भेजा है, उसके अंदर केवल एक ही जगह पर किंतु परंतु रह सकता है, वो मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ आपको। ये देखिए क्लियर कट एक लाइन यहाँ से आ रही है और ये काटते हुए ऐसे जा रही है, और ये कई बार हमारे साथ ये प्रॉब्लम होता है। और ये लाइन यहाँ से निकली और ये जीवन रेखा अपने माइंड लाइन को कट, आ, माइंड लाइन को टच करते हुए दिखाई दे रही है।
ये लाइन आपके जीवन में पुनर्विवाह यानी दूसरी शादी आपकी करवा सकती है एज ऑफ 41 में। हाँ, हम गलत कब हो सकते हैं? अगर ये लाइन काट कर आगे जाती होगी तो इसको राहु रेखा पकड़ना, पर ये 99% ये यहाँ पर ही स्टॉप हो रही है, इस पॉइंट पर ही। और ये दूसरी लाइन है जो ऐसे जाकर ऐसे घूम रही है, और एक उसके बाद ऑफशूट है जो कोई ना कोई आपको 42 के आसपास कोई अच्छा कार्य आपके जीवन में होगा इस पीरियड में। अब इनके वापस फिर एज 48 के आसपास कोई नियर एंड डियरर की डेथ शो हो रही है, और एक छोटी सी लाइन 50 के आसपास काट रही, हल्की सी जैसे यहाँ पर काटी थी वैसी। फिर 52 में एक राहु रेखा आएगी, इतनी बड़ी तो नहीं है, इसकी आधी है ये, पर राहु रेखा है तो ये भी आपको परेशान करेगी। उसके बाद कोई राहु रेखा आपके हाथ में नहीं है, और आगे चलकर इस एज में, मैंने इसकी एज नहीं निकाली है, पर यहाँ पर भी आपके जीवन में कोई बदलाव आएगा, या तो देश बदलोगे, घर बदलोगे या शहर बदलोगे। एक अंदाजित 21 साल समझो तो यहाँ तक तो आप 70 साल के हो जाओगे, 70 के आसपास के। इस पीरियड में कोई बदलाव आपके जीवन में आ सकता है। अब आपकी धन रेखा पर देखिए, एक 32 में बहुत बड़ा कट लगा, एक 34, 35 में कट लगा दूसरे व्यवसाय में, और एक नया कार्य चालू होगा आपके जीवन में इस एज के आसपास। अब जो सेकंड लाइन जब निकलती है तो उसमें 1-2 साल का प्लस माइनस होता है। अगर मैं इसको 39 कहूँगा तो हो सकता है कोई नया कार्य 41 में भी चालू हो, या 38 में या 37 में भी चालू हो। 1-2 साल का फ़र्क जब कोई सेकंड लाइन दिखती है, पर ये लाइन आपको बहुत अच्छा धन देगी, आपको वापस अच्छे पै जिस तरह से आप पहले पैसा कमाते थे उससे भी अच्छा पैसा इस लाइन से आप कमाओगे। अब आपकी धन रेखा को देखने की कोशिश करते हैं, जो काफ़ी अच्छा स्पष्ट फोटो है धन रेखा का।
अब ये देखिए, ये लाइन चल रही थी। थर्टी टू में एक बहुत बड़ी रेखा ने काटा और उसके बाद देखिए पूरी ढीली पड़ गई। अब ये लाइन तो ढीली ही है और बत्तीस से बहुत ज़्यादा ढीली है अभी वर्तमान में, और यहाँ पर कट भी लगा चौंतीस साढ़े चौंतीस के आसपास, या पैंतीस समझ लो, पैंतीस में कट लगा, और ये इस पीरियड तक ढीली है अप टू थर्टी एट तक। थर्टी एट के बाद वापस ग्रोथ आपको जाते हुए दिखेगी और ये व्यवसाय चलेगा आपकी जीवन में। अभी जो कर रहे हो ये चलेगा लगभग फोर्टी थ्री फोर्टी फोर तक। उसके पहले एक और नया व्यवसाय शुरू होगा जो मैं पीरियड बता चुका हूँ। थर्टी एट के आसपास से शुरुआत हो सकती है, एक दो साल प्लस माइनस गिनना, एक दो साल थोड़ा सा नॉर्मल रहेगा और इस एज के आसपास ये बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा। यहाँ पर भी अच्छा धन मिलेगा, पर एज फोर्टी थ्री के आसपास से आपको ये लाइन काफ़ी ग्रोथ देगी और ये अप टू फिफ्टी फाइव तक काफ़ी सुंदर चलेगा, यानी काफ़ी अच्छी ग्रोथ मिलेगी आपको। और ये इन्वेस्टमेंट की लाइन है, ये एज होगी आपकी उस समय फोर्टी सिक्स के आसपास, कोई ना कोई इन्वेस्टमेंट होगा। और एक पैरेलल लाइन और चल रही है, ये लाइन भी आपको फिफ्टी सेवन तक अर्निंग देगी और एक फिफ्टी सिक्स से और एक लाइन और सिक्सटी के आसपास से एक और लाइन, ये लाइन, ये लाइन। तो बुढ़ापे में ऐसी कोई तकलीफ आपके धन रेखा पर शो नहीं हो रही है। तो अब केवल आपको थर्टी एट या थर्टी नाइन तक पेन उठाना है। अभी आप छत्तीस के हो गए हो, तीन साल आपको और तकलीफ है, उसके बाद आर्थिक रूप से तो आप समृद्ध समृद्ध होते जाओगे। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।